नमस्कार आप सुन रहे हैं नवतेश टीवी का पॉड़कास पुलेटेड आज तारीख है 29 अप्रेल दिन है शनीवाद आईए सुनते हैं इस वक्त की कुछ प्रमुख खबरे दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल और उपरा जिपाल वीके सकसेना के बीज नई तक अखरार छट गई है बतादें कि LG ने केजरिवाल के आवास के रिनोवेशन में हुई कथित घोर अन्यमित्ताओं से जड़ी मीडिया रिपोर्ट्स का संग्यान लेकर बुथि सचिव से 15 दिन में रिपोर्ट मांगी है आपको बतादें कि LG आफिस की ओर से जारी बयान में क अखते हो मुकि सचिव से इस मामले से संबंदित सभी रिकॉर्ड को तुरंट सुरक्षित करने और प्रोटेक्टिव स्टडी में लेने के निर्थेश दिये इसके बाद रिकॉर्ड्स की जाच के बाद इस मामले पर एक तथ्यात्मक रिपोर्ट 15 दिन के भीतर सौपने के प्रियागराज में उमेश पाल हत्या का आरोपी और माफिया अतीक एहमत के गैंग का खतरनाक शूटर बंबास गुड़ो मुस्लिम को लेकर पुलिस जाच में एक बड़ा खुला सा हुआ है सूत्रों के हवाले से जाच में पता चला कि गुड़ो मुसलिम एक बड़े राजनितिक दल से चुड़ा हुआ है पुलिस जाच कर रही है कि क्या गुड़ो मुसलिम की फरारी में कोई राजनितिक शक्सियत तो मदद नहीं कर रही है पुलिस को ये भी पता चला है कि गुड्डू मुस्लिम के तीन खास रिष्चेदार साओधी अरब में भी रहते हैं इनमें गुड्डू का भाई मुहम्माद असलम, भानजी, साहिबा और भानजा ताविश शामिल है परारी के दोरान गुड्डू की लोकेशन जब ओडीशा की थी तब पुलिस को पता चला कि गुड्डू के पैसे खत्म हो चुके हैं और वो पैसों के जुगार में लगा है कतिच शराब घोटाला मामले में आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के पूर्व उपमुख्य मंत्री मनीश सिसोदिया की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही नियाइक हिरासत खत्म होने पर शरीवार को प्रवरतर निदेशाला यानी एडी ने सिसोदिया को राउज एवेन्यो कोट में पेश किया जहां कोट ने उनकी हिरासत को आठ मई तक के लिए बढ़ा दिया एडी के वकील ने कोट में जानकारी देते होए बताया कि मनीश सिसोदिया को 9 मार्च को गिरिफतार किया था और 10 मार्च को रिमान्ट पर लिया था तभी से वे जेल में है नियाएक हिरासत बढ़ाई जाने के बाद जब मनीश से सोग्या फोर्ट से निकल रहे थे तो उन्होंने कहा मोदी जी कितनी ही साज़िश कर लें लेकिन केजरी वाल के काम को रोक नहीं पाएंगे IPL 2023 में अभी तक 38 मुकाबले हो चुके हैं और आज कल में 4 और मुकाबले होंगे रविवार रात तक 42 मुकाबले खत्म हो जाएंगे आखरी मुकाबला लखनव सुपर जाइंट्स और पंजाब किंक्स के बीच खेला गया हाई स्कोरिंग मैच में लखनव ने 56 रनों की धासू जीत दर्ज की जीत के साथ वो पॉइंट टेबल में उचल कर दूसरे पायदान पर पहुंचे केल राहूल की कप्तानी वाले टीम के जीतने से आईपेल 2023 के प्ले आउफ के लिए एक बड़ा ही रोचक सिनेरियो बन गया है राजिस्थान, लखनव, बुजरात और चेनने के लिए ये रास्ता आसान लग रहा है पॉइंट टेबिल की अगर बात करें तो पिछले सीजन की रनर अव राजिस्थान रोयल्स आठ मैचों में 10 अंकों के साथ नेट रनरेट के आधार पर पहले नंबर पर है जबकि लखनव के भी आठ मैचों में 5 जीत के साथ 10 अंक है जाइंट इन दौनों से एक कदम आगे है यानि उसके सिर्फ 7 मैचों में 5 जीत है जबकि धोनी की कपतानी वाली चेन नई सुपर किंक्स के भी 8 मैचों में 10 पॉइंट्स है इनकी पोजिशन नेट रन रेट के आधार पर आगे पीशे है